बहुत सारी जगह पे आपने crypto करेंसी का नाम तो सुना ही होगा। अगर किसी ने crypto करेंसी का नाम नहीं सुना तो बिटकॉइन का नाम डेफिनेटली हंड्रेड परसेंट सुना होगा। आज बात करते हैं इसको सेल परचेज़ कैसे करते हैं, कौन सी एप्लीकेशन बेटर है। चलिए, आपका स्वागत है आपने अपने YouTube channel the Singh broadcast में। बात करते हैं crypto करेंसी के ऊपर और इसी में एक एप्लीकेशन बहुत ही अच्छी जिसका नाम है, नाम दोस्तों मैं आपको बताता हूँ। चलिए मैं आपको पहले डैशबोर्ड के ऊपर ले चलता हूँ। ये जो है coin switch Kuber. Coin switch Kuber एक भारत की एप्लीकेशन है। इसमें कोई भी फॉरेनर इन्वॉल्वमेंट नहीं है। भारत की इंडियन रुपीस में ये कामकाज करती है। इसको आप लॉगिन करने के ऊपर सबसे पहले जो मेन मुद्दे वाली बात वो ये है कि आपको मैं एक लिंक दे दूंगा डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, वहां से जाके आप coinswitch kuber को ज्वाइन करते हो तो आपको 49 पॉइंट कुछ रुपए, पचास रुपए के आसपास आपको बोनस पॉइंट मिलते हैं आपकी crypto करेंसी में, जो बिटकॉइन खरीद के आपके वॉल्ट में ऐड हो जाते हैं। चलिए हम लॉगिन कर लेते हैं इसके ऊपर अपनी एमपिन से। लॉगिन करना, Signup करना बेहद बेहद बहुत ही आसान है। आप वीडियो में दिए गए लिंक के ऊपर CLICK करोगे और आपको अपनी मोबाइल नंबर, ईमेल आईडी डालनी है, पासवर्ड बनाना है, आपका नाम लिखना है और आपका Signup हो जाएगा। इसके बाद दोस्तों एक चार अंकों की एक आपको पिन बना लेनी है अपने अकाउंट के प्राइवेसी के लिए, और प्राइवेसी के लिए आपको पिन होगी। उसके बाद डैशबोर्ड के आपको, जैसे कि मैंने एक रेफ़र करके आपको एक पैसे खरीद इसमें Signup किया था और ऊपर लेफ़्ट साइड में आप देख सकते हो फोर्टी नाइन रुपये से वॉल्ट में ऐड हो चुके हैं। मुझे नीचे दोस्तों दिए गए हैं आपको home, portfolio, market and profile, और सबसे सेंटर में दिया गया है एक ब्लू कलर का बहुत ही बड़ा गिफ्ट का एक बॉक्स। इसमें दोस्तों आपको गिफ्ट मिलेंगे इस एप्लीकेशंस में। इस एप्लीकेशन में आज का जो वीडियो का टाइटल है वो है ये है कि हमें इस एप्लीकेशन में अपनी प्रोफाइल को एक्टिवेट कैसे करना है, ई के वाई सी कैसे करनी है, बैंक अकाउंट कैसे ऐड करना है, ताकि हम आसान से इसमें ट्रेडिंग कर पाएँ। दोस्तों आने वाली वीडियो में आपको crypto करेंसी के ऊपर आप बहुत सारी वीडियो मिलने वाली हैं मेरे इस चैनल के ऊपर आपको, क्योंकि ये मेरा चैनल जो है the Singh broadcast they finance, banking and other investment options के लिए जाना जाता है। मैं इसी तरह की वीडियो डालता रहता हूँ, आपके लिए फ़ायदेमंद हो, आपके लिए इनकम जनरेट कर पाएँ कहीं से भी। इसमें दोस्तों आपको पोर्टफोलियो के ऊपर जाओगे तो पोर्टफोलियो में आप देख रहे हो कि मेरा करंट वैल्यू जो आ रही है वो है फोर्टी नाइन रुपीज़, इंडियन रुपीज़ में आ रही है, इन्वेस्टेड वैल्यू 51 आ रही है। जैसे ही आप इसमें लॉगिन करते हो सबसे पहले आपको जो गिफ्ट रिवार्ड मिलता है वो मिल जाता है। और इसमें दोस्तों आपको मैं प्रोफाइल के ऊपर ले चलता हूँ। प्रोफाइल में आपको देख सकते हो कि यूज़र वेरिफिकेशन अभी तक हमारा जो के वाई सी not completed आ रहा है, मोबाइल नंबर आ रहा है, नीचे बैंक की detail, history, redeem, gift voucher, ये सारा कुछ लिखा हुआ है नीचे। हमें इसमें सिर्फ सिर्फ अभी वापस होम पे आ जाना है। होम पे जाने के बाद अगर हम बिटकॉइन को अनलॉक वॉल्ट लिखा हुआ है ना, अनलॉक वॉल्ट के ऊपर हमें जाना है। अनलॉक वॉल्ट के ऊपर क्लिक करेंगे और यहाँ पे आ जाएगा unlock to potential crypto to help the and create and secure your account unlock vault. Unlock vault के ऊपर क्लिक करेंगे, हमारे पास कुछ इस तरह के तीन स्टेप खुल जाएंगे जिसमें हमें भरनी होगी बेसिक वेरिफिकेशन, पैन की verification and identity card. Identity card main कोई भी आपको मैं बताता हूँ इस स्टेप में कौन से कौन से एलिजिबल हैं। सबसे पहले बेसिक वेरिफिकेशन के ऊपर हमें अपना PAN number, full name, date of birth, email ID भर के वेरीफाई कर देना है। दोस्तों बहुत ही सिंपल है इसमें लॉगिन करना और अपने केवाईसी को कंप्लीट करना। अगर किसी में किसी स्टेप में आपको कोई प्रॉब्लम आती है तो वीडियो के दिए गए कमेंट सेक्शन में कमेंट करके ज़रूर बताइएगा, मैं आपके हर क्वेश्चंस को आंसर में कन्वर्ट करने की कोशिश करूंगा। वेरीफाई करने के बाद दोस्तों आपको बेसिक डिटेल कंप्लीट हो जाती है। इसके बाद हमारा दूसरा स्टेप जो कि मैंने पहले आपको बता चुका हूँ, फर्स्ट स्टेप बेसिक वेरिफिकेशन के ऊपर हरा चिन्ह आ गया, पैन कार्ड वेरिफिकेशन के ऊपर जाएंगे, अपने पैन कार्ड की डिटेल ऐड करेंगे, नेक्स्ट करके इसको ओके करेंगे, नेक्स्ट कंटिन्यू। सबसे पहले हमें अपने पैन कार्ड की एक फ़ोटो लेनी है फ्रंट से। कैमरा ओपन हो जाएगा अपने आप जैसे ही आप इसको एनेबल कैमरा करोगे और फ्रंट कार्ड की फ़ोटो लेने के बाद आप इसको माई डॉक्यूमेंट इज़ रीडेबल के ऊपर कनेक्ट करोगे। बहुत ही साफ़ और पढ़ा लिखा जाना चाहिए आपका पैन कार्ड इस फ़ोटो में, अदरवाइज़ आपका रिजेक्ट हो सकता है, आपको बार बार रीस्कैन करना पड़ेगा इस पैन कार्ड को। My doc my document is readable को ऊपर क्लिक कर देंगे और आपका जो एक मैसेज आएगा thank you submit verification. Verification के लिए अपने अपने पैन कार्ड को वेरीफाई के लिए सबमिट कर दोगे। इसी के लिए हमें वेट नहीं करना, दो तीन दो तीन मिनट या पाँच मिनट लगेंगे। नेक्स्ट स्टेप के ऊपर जाना है, आइडेंटिटी कार्ड वेरिफिकेशन। यहाँ पे हमें तीन ऑप्शंस मिलती हैं, Aadhaar card, passport, voter ID. तीनों में से कोई भी आप ऑप्शंस को चुन सकते हो। आपको ऐसा नहीं है कि आधार कार्ड कोई भी, आपको सारी चीज़ें वैलिड हैं। मेरे केस में मैंने अपना वोटर आईडी कार्ड को सिलेक्ट कर लिया, क्यों क्या है मैंने वोटर आईडी कार्ड को सिलेक्ट करके नेक्स्ट किया। नेक्स्ट करने के बाद फिर उसी तरह हमें इसकी फ्रंट कार्ड की फ़ोटो लेके माई डॉक्यूमेंट इज़ रीडेबल के कनेक्ट करना है, कंटिन्यू पे क्लिक करना है और अपनी एक सेल्फी लेनी है। अपने इस जो गोल कर आ रहा है, गोल कर में इसमें अपनी सेल्फी को लेके अपने चेहरा बिल्कुल इसमें कवर होना चाहिए। सेल्फी लेने के बाद कंफर्म माई सेल्फी के ऊपर क्लिक करेंगे, थैंक यू आ जाएगा, सबमिट वेरिफिकेशन आ जाएगा। तीनों स्टेप हमारे कंप्लीट। दोस्तों हार्डली इस प्रोसेस में आपको तीन से पाँच मिनट का समय लग सकता है और आपका केवाईसी इसमें कंप्लीट हो जाएगा।
अब देखिए, अब हम अगर अपना प्रोफाइल सेक्शन खोलते हैं तो वहाँ पे हमारा KYC वेरीफाइड आएगा। KYC वेरीफाइड आने का मतलब हमने KYC document successfully submitted and verified हो चुके हैं। नेक्स्ट दोस्तों, हमें इसमें क्या करना है कि अपने बैंक खाते को ऐड कर देना है। क्यों? क्योंकि दूसरी यहाँ पे दोस्तों एक और महत्वपूर्ण बात यह है कि जिस बैंक खाते को हम यहाँ पे ऐड करेंगे उसी खाते से हम पैसे का लेन देन कर पाएंगे, किसी दूसरे खाते से नहीं। ये थोड़ा ध्यान रखिए। मैंने पहली बार ऐसा एक ट्राई भी करके देखा है, दूसरे खाते से ऐड करने की कोशिश की, लेकिन वो मेरा जो पैसा है वो मेरा इस खाते में आया नहीं, लेकिन बाउंस हो गया वापस। इसलिए मैंने आपको ये पहले ही बता दी। यहाँ पे अपना खाता नंबर, कन्फर्म खाता number, IFSC code and type of the account भर के सबमिट कर दीजिए। जिस इसी खाते से आपका लेन देन होगा। लेन देन मतलब जो भी आपका कमीशन होगा, जब आप विड्रॉ करोगे, आपका जो भी इनकम होगी, अर्निंग होगी, उसको आप इसी खाते में जाएगी और इसी खाते से ही आप इस खाते में पैसा लोड कर पाओगे। पैसा लोड कैसे करना है, विड्रॉ कैसे करना है, उसकी वीडियो मैं इस अगली वीडियो में पार्ट टू में लेके आऊँगा coinswitch kuber के ऊपर। आपके बैंक खाते को वेरीफाई करने के लिए आपकी ईमेल आईडी के ऊपर एक ओटीपी जाएगा, ये वहाँ पे आप अपने ओटीपी को भर देना है। ओटीपी भरने के बाद आपके जो बैंक खाते की डिटेल है, बैंक वेरिफिकेशन कंप्लीट हो जाएगी। आपका जो खाता है ये वेरीफाई हो जाएगा। कुछ देर लगेगी, वो बैक एंड से इसको दोबारा से री वेरीफाई करेंगे। अभी आप देखिए दोस्तों, होम पेज पे आ जाइए, KYC स्टेटस, बेसिक डिटेल हमने भर दी, पैन भर दी, आइडेंटिटी भर दी। यहाँ से हमें KYC का स्टेटस हमें पता चलता है। KYC का स्टेटस आपको शो होने लगेगा। जैसे ही दोस्तों आप बैंक खाते की डिटेल भरते हो, आपको चले जाना है सीधा सेंटर में दिए गए ऑप्शन गिफ्ट कार्ड के ऊपर। यहाँ पे दोस्तों पहला गिफ्ट कार्ड अनलॉक हो चुका है हमारे लिए। गिफ्ट बैंक अकाउंट डिटेल भरने के बाद इसको ओके करेंगे। ओके करने के बाद हमें दो रुपये के BTC कॉइन मिल जाते हैं। दो रुपये के जो भी हमें बिट कॉइन मिल जाते हैं, वो आपके वैल्यू भी ऊपर शो कर रहा है और INR में दो रुपये भी शो कर रहा है। तो इसके बाद दोस्तों हमें इसको टेल योर फ्रेंड्स, अगर आप इसको या अपने दोस्तों को बताना चाहते हो कि हम मैं इस पर ट्रेडिंग कर रहा हूँ, और यहाँ से आपको किसी भी ऑप्शन में इसको शेयर कर सकते हैं, शेयर करके बता सकते हो। दूसरी जो ऑप्शन है, अगर आपने unlock your bank first bank deposit, bank से अगर आप खाते में पैसा ऐड करेंगे तो आपका ये कार्ड गिफ्ट कार्ड अनलॉक हो जाएगा। तीसरे कार्ड में दोस्तों आपको जब crypto करेंसी को बाय कर लेंगे तो अनलॉक हो जाएगा। इसी तरह आपको बहुत सारे यहाँ पे गिफ्ट कार्ड भी मिलते रहेंगे। अगर आप मेरे वीडियो में नीचे दिए गए मेरे दिए गए लिंक के अनुसार वहाँ पे जाके कॉपी उसको कॉपी करके उस पर जाके अपना Signup करते हो तो दो फ़ायदे होंगे आपको। एक तो गिफ्ट कार्ड मिलेंगे, दूसरा आपको सभी से पहले आपको फिफ्टी रुपीज़ के बिटकॉइन आपको तुरंत ही मिल जाएंगे जैसे ही आप Signup करोगे। रेफ़र एंड अर्न प्रोग्राम इसमें बहुत अच्छा दिया गया है, आप कितने ही लोगों को रेफ़र करो, लेकिन इसमें लिमिटेशन ये है एक कि एक दिन में आप तीन लोगों को ज़्यादा से रेफ़र नहीं कर पाओगे। मान लीजिए दोस्तों आपने रेफ़र एंड अर्न के ऊपर ही आप पैसा कमाना चाहते हो, आप ट्रेडिंग नहीं करना चाहते, तो एक दिन में ज़्यादा से ज़्यादा डेढ़ सौ रुपये आप कमा सकते हो। ये तो थी दोस्तों refer and earn, sign up कैसे करना है, KYC कैसे करनी है, आपको अपने KYC डॉक्यूमेंट सबमिट करने करने हैं, बैंक डिटेल कैसे करनी है, ये सारे के सारे टॉपिक मैंने आज आज की इस वीडियो में कवर किए हैं। अगर आपको इसके ऊपर कोई क्लैरिफिकेशन चाहिए तो इस वीडियो के नीचे दिए गए कमेंट सेक्शन में कमेंट करके बता सकते हैं। मिलते हैं दूसरी वीडियो में जिसमें आपको बताऊंगा कि आपको ट्रेडिंग कैसे करनी है, विड्रॉल एंड डिपॉजिट कैसे करना है। Thank you for watching this video.